नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल चैनल InKhabar. आज हम बात करें इस वीडियो में डीयू के बारे में। डीयू की जो पहली कट ऑफ लिस्ट थी वो अभी तक नहीं आई है। तो डीयू की जो पहली कट ऑफ लिस्ट है उसके बारे में डीयू ने जो जानकारी है साझा कर दी है। पहली कट ऑफ लिस्ट 28 जून को जारी की जाएगी। जी हाँ, 28 जून को पहली कट ऑफ लिस्ट जो हाई कोर्ट है, दिल्ली हाई कोर्ट के दखल के बाद डीयू ने ये बात कही है और अपनी जो कट ऑफ लिस्ट है उसका शेड्यूल जारी किया है। पहले ये लिस्ट अभी तक जारी हो जानी चाहिए थी, अठारह तारीख इसकी डेट बताई जा रही थी, पर हाई कोर्ट ने जब दखल दिया तो डीयू को अपने काफ़ी सारे यूजी कोर्सेज में बदलाव करने पड़े और बदलाव के बाद डीयू ने जो अपनी कट ऑफ लिस्ट की जो प्रक्रिया है या शेड्यूल है उसको जारी कर दिया। कैसे ये शेड्यूल है, कैसे आप एडमिशन कराएंगे, कब आपके जो कट ऑफ लिस्ट है वो जारी होगी, इसके बारे में चलिए मैं आपको बताता हूँ। Delhi University के मेरिट पर आधारित यूजी कोर्सों के लिए पहली कट ऑफ लिस्ट 28 जून को आएगी। इसके आधार पर 28 जून से लेकर 1 जुलाई तक एडमिशन प्रोसेस चलेगा। स्टूडेंट्स के डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन, एडमिशन के लिए मंजूरी, फीस भरने की प्रक्रिया इसी दौरान करनी होगी। दूसरी कट ऑफ लिस्ट 4 जुलाई को जारी होगी। इसके आधार पर 4 जुलाई से 6 जुलाई तक एडमिशन प्रोसेस चलेगा। 9 जुलाई को तीसरी कट ऑफ लिस्ट जारी होगी। सभी कॉलेज इसके उसे जारी करेंगे। लिस्ट पर स्टूडेंट 9 से 11 जुलाई तक एडमिशन ले सकेंगे। चौथी कट ऑफ लिस्ट 15 जुलाई को आएगी। 15 से 17 जुलाई के बीच सभी कॉलेज में एडमिशन होंगे। पांचवी कट ऑफ लिस्ट जो अभी तक आखिरी कट ऑफ लिस्ट है डीयू के शेड्यूल के हिसाब से, वो 20 जुलाई को सभी कॉलेज निकालेंगे। 20 जुलाई से 23 जुलाई के बीच फीस भरी जा सकेगी और सभी कॉलेज में दाखिले होंगे। अभी डीयू ने पांच कट ऑफ लिस्ट का शेड्यूल जारी किया है और जरूरत पड़ने पर डीयू आगे भी कट ऑफ लिस्ट का जो शेड्यूल है वो जारी कर सकता है, लेकिन फिलहाल अभी यही शेड्यूल जारी किया गया है। वहीं अगर पीजी लिस्ट की, की बात की जाए तो डीयू में अपने पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्सों के लिए एडमिशन लिस्ट की तारीख का ऐलान कर दिया है। पीजी कोर्सों के लिए पहली एडमिशन लिस्ट 17 जुलाई को डीयू की तरफ से जारी होगी। इसके आधार पर 17 जुलाई से 19 जुलाई के बीच जो एडमिशन प्रक्रिया है वो पूरी होगी और जो छात्र हैं उनको अपनी एडमिशन प्रक्रिया 17 से 19 के बीच में पूरी करनी होगी। तो फिलहाल तो डीयू को लेकर यही अपडेट है। डीयू का जो प्रक्रिया है वो शुरू हो गई और जो जो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया है वो भी डीयू ने अपनी एक्सटेंड कर दी है। अब जो आप रजिस्ट्रेशन है वो 22 जून तक डीयू के वेबसाइट पर अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। हाईकोर्ट के आदेश के बाद डीयू ने अपने काफ़ी सारी जो यूजी कोर्सेज उसमें बदलाव किए थे। उस बदलाव में एक ये भी बदलाव है कि आप 22 जून तक अब एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। यानी कि अब से आपके पास दो दिन है, आप दो दिन में अगर जिसने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया तो दो दिन के अंदर अंदर वो अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकता है। फिलहाल डीयू को लेकर यही अपडेट है। डीयू को लेकर जो भी अपडेट होगी या अगली अपडेट जो हमारे पास आएगी हम आपको अपडेट जरूर करेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल InKhabar सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।